क्या तुम ये चैन को सेंड करोगे?
हाँ बिल्कुल, वो यहाँ बाकी चले आएँगे ना।
पिछले आधे साल में हमारे नेट का प्रॉफिट पंद्रह अशारिया दो फीसद बढ़ा है। इसका मतलब हमारे काम में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आ रहा है और हमें ये काम बरकरार रखना चाहिए। मिस्टर सो, क्या आप सेटिस्फाइड हैं इस बात से?
बहुत सेटिस्फाई हूँ।
लेकिन तुम्हारा ध्यान कहीं और था। तुम्हें ओपनिंग सेरेमनी में पहुँचना होगा।
मैं जानता हूँ।
लेकिन तुम्हें वहाँ अर्जेंट जाना है।
हाँ ठीक है।
ये आजकल के तो लव बर्ड्स को पता नहीं क्या हो गया है। काम पे तो ध्यान ही नहीं है इनका।
अच्छा अगली शूटिंग है। मिंगजी ने अपने लाइंस खत्म कर कर उसे चूम लिया। ठीक है ना? चलो तैयार हो जाओ। एक्शन।
अगर मैं आपको कुछ ऐसा कह रहा हूँ तो क्या आपको तब भी यकीन नहीं होगा?
माफ़ कीजिएगा, लेकिन मैं एक बेबुनियाद रिश्ते को ऐसा मोड़ नहीं दे सकती।
अगर आप ये नहीं चाहती तो शायद मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। अजीब है, मुझे इतनी ठंड क्यों महसूस हो रही है?
अरे रुकी क्यों?
मिस्टर सु, आप यहाँ?
अ, अ, मिस्टर सु आप यहाँ क्या कर रहे हैं? यहाँ यहाँ पर बैठिए ना।
मैंने कहा, मेरी पीठ इतनी ठंडी क्यों है? सॉरी डायरेक्टर, एक और आ गया।
तो फिर यहाँ पर बैठकर देखिए ना।
वो मैं
ये छोटी सी लाइन मैंने तुम्हें सिखाई है। पहले तुम एक एक्टर हो और अभी हम फिल्मा रहे हैं। तुम मेरे अलावा किसी और आदमी को नहीं देख सकती।
क्या सब लोग तैयार हैं? Three two one action.
मैं तुमसे ये वादा करता हूँ, हम ज़िंदगी भर हमेशा साथ रहेंगे।
माफ़ कीजिएगा मिस्टर एक्सो, मैं एक बेबुनियाद रिश्ते को कोई मोड़ नहीं दे सकती हूँ।
अरे अब क्या हुआ? तुम रुकी क्यों?
माफ़ी चाहती हूँ डायरेक्टर।
तुम मिस्टर सू की तरफ़ क्यों देख रही हो? क्या तुम एक छोटी सी लाइन नहीं बोल सकती? तुम्हें याद है, तुम एक पहले एंटरटेनर थी। देखो बस यही करना है, फिर तुम्हारे फ्यूचर में आराम है।
सॉरी, एक बार फिर से ट्राई करती हूँ।
उसकी आँखें खौफ से भरी है, वहाँ देखोगी तो डर ही जाओगी। तो ठीक है, अब तुम्हें इस बारे में और कुछ नहीं सोचना है, ओके?
हम्म।
अच्छा, अब तैयार हो जाओ।
Three two one action.
अगर ये मैंने वादा कर दिया तो क्या तुम मेरे जीवन साथी बनोगी?
अगर मिस्टर एक्सवान अपना वादा नहीं निभाएँगे तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन अपना वादा निभा रहा है।
अगर तुम इससे नहीं बची तो?
माफ़ करना, मैं ये नहीं कर सकती।
चलो ठीक है, अगला सीन फाइट का है तो पाँच मिनट ब्रेक लेंगे।
सॉरी, ये काफ़ी मुश्किल था।
पापा आपका वेट कर रहे हैं, जल्दी चलिए, उन्हें आपसे बहुत सारी बातें करनी है।
आप यहाँ कैसे मिस्टर सो?
हम्म, ज़्यादा काम मत करना तुम।
मिस्टर सो, ये क्या कर रहे हैं आप?
अरे कुछ लगा है यहाँ, ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर भी लगा हुआ है ये।
ये आप क्यों कर रहे हो? आप स्क्रीन राइटर से बात ही क्यों नहीं कर लेते? हम फ्यूचर में ऐसे स्क्रीन डिलीट भी तो करवा सकते हैं ना?
नहीं, अभी तुम स्क्रिप्ट के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हो। अगर तुम ये नहीं करती तो इसके अलावा तुम्हारे पास करने को कोई भी कोर्स नहीं है।
लेकिन आपको बुरा लगता है ना? मैं क्या करूँ फिर?
ये तो काम है, इसमें सॉरी की कोई बात नहीं है। हाँ बिल्कुल, अगर तुम उसे प्राइवेट मिलती हो तो स्टोरी बदल जाएगी फिर।
ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
मैं डायरेक्टर से बात कर लूँगा कि आज मैं तुम्हें डिनर के लिए घर लेकर जा रहा हूँ।
हाँ बिल्कुल, मैं ज़रूर चलूँगी।
मिसेस ये शूटिंग स्टार्ट होने लगी है, जल्दी आ जाइए प्लीज़।
जी मैं आ रही हूँ। मुझे पहले अपना काम ख़त्म करना होगा।
चलो ठीक है, अब जाओ।
शूटिंग एरिया तो यही है, लेकिन कोई नज़र क्यों नहीं आ रहा?
मैं भी आपको बहुत मिस कर रही हूँ। मिस्टर सो, आप हर किसी को कॉल मत किया करें। वैसे जब मैं गुस्से में होती हूँ आप मुझे नहीं संभालते। अच्छा, मुझे एक बैग चाहिए। मिस्टर सो, मुझे एक बैग ले दीजिए ना।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो पक्का कोई और होगा।
पूरी शूटिंग यहाँ पहाड़ी इलाकों में है, है ना? वैसे आप मेरी मदद कीजिएगा, कोई मुझे तंग ना कर पाए।
तो ये सुलिंगशन है।
वैसे ये भी जगह अच्छी है।
तो अगर ये सुलिंगशन से बात कर रही है तो क्या इसने होंग एक्सियन को छोड़ दिया है?
अ, ठीक है, मैं दोबारा गलत नहीं करूँगी। अ, आहा, मिस्टर सो, अभी मुझे जाना चाहिए, तो हम रात को बात करेंगे।
तुम्हें अगले सीन की शूटिंग में छत के ऊपर धीमे गति से भागना है। चिंता मत करो, हम सेफ्टी का ध्यान रखेंगे।
लगता है ये किसी का नया फ़ोन है। शंग मंगशियन, अब वक्त आ गया है कि मैं तुमसे अपना बदला ले लूँ। अब तुम्हें तुम्हारे किए की सजा मिलने वाली है। शंग मंगशियन की बर्थडे है। अब ये मैं उससे सेंड करती हूँ। और अब हो गया डिलीट। ओके।
तुम्हारा आज अंत होकर रहेगा। बाइली के महाराज से दूर रहो, तुम उनके लिए खतरा हो।
हमारे दरमियान मत आओ, तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा।
मैं जानती थी तुम जैसी लड़की कभी प्यार की जबान नहीं समझेगी।
अरे यह कैसे रुका? तुमने गलत मूव किया।
ओ, मुझे माफ करिए, मैं दरअसल नर्वस हो गई थी।
जानबूझ के किया है तुमने।
पहले से देखो, ये ठीक है ना?
मैं ठीक हूँ।
चलो एक बार और करते हैं। सब कुछ शुरू से करो। सब तैयार है? Three two one action. Cut cut cut. अरे मिस्टर सेन प्लीज ऐसे मूव्स ना करें जो डिजाइन ना हो।
माफ करिए डायरेक्टर, मैं बहुत ज्यादा नर्वस हूँ।
ठीक है, नीचे करो। श्यांग तुम ठीक तो हो ना?
जी मैं ठीक हूँ डायरेक्टर। मुझे लगता है ट्रेनिंग तुम्हारे जहन में बैठ नहीं रही है ना शंख? तुम तो अपने एक्शन में भूलती जा रही हो। मुझे लगता है मुझे तुम्हें सिखाना पड़ेगा।
तुम क्या कह रही हो?
देखो अभी तुम्हें बताती हूँ मैं। ऐसे किया तुमने, फिर ऐसे।
आ, Ye Xiang, क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है?
तुम गलत कर रही थी।
अ, अरे मिस्टर सू,
आखिरकार चैनसन ने इस ड्रामे को कास्ट किया है तो मुझे इसकी परवाह करनी चाहिए। मुझे लग रहा है कि शूटिंग ठीक से नहीं हो रही।
अ, इन दोनों के बीच बस थोड़ी सी गलतफहमी हो गई थी।
ये जैन जी, ये इनकी मुखालिफ हैं। क्या इनकी एक्टिंग अच्छी नहीं है?
हाँ बिल्कुल, इसकी एक्टिंग तो बिल्कुल ही अच्छी नहीं है, इसीलिए तो मैं इसे सिखा रही थी।
ही डायरेक्टर, कास्ट बताती है कि एक्टिंग किस तरह से करनी है।
हाँ।
डायरेक्टर का काम ये चीज़ बताना नहीं होता।
अ, अ, <laughs> वो मैं सिखाने में इतना अच्छा नहीं हूं ना।
प्लीज़ आप ईमानदारी से काम करें। अब इन्हें मालूम नहीं है कि किस।